Tiger जिन्दा है सीक्वल सल्मान खान स्टारर सुपरेट फिल्म फ्रेंचाइजी एकतार टाइगर का सीक्वल जल्द ही आने वाला है इससे पहले साल 2012 मैं फिल्म एकतार टाइगर और 2017 मैं ताइगर जिन्दा है दोनों फिल्मों ने बॉक्स आफिस में कमाल कर दिया था जिसमें सल्मान खान ने एक रोईजन का किरदार निबाया था जिसे उनके फैंस ने काफी पसंद किया था इस एक्षन त्रिलर बॉलिट ब्लॉक बस्टर सीरीज के अगले भाग को डिरेक्ट करेंगे अलियबाद जफर और फिल्म को प्रेडूस करेंगे आदिती चोपरा फिल्म में मुक्य कलाकारों में सल्मान खान कतरिना कैफ नजर आएंगे इस सीरीज के पहले दो बागों में एक्टर गिरिश कार नाड ने एक एम भूमिका निभाई थी अब देखना इंट्रेस्टिंग होगा उनके मृत्व के बाद ये किरदार कौन निभाएगा इस फिल्म की कहानी कुछ ऐसी हो सकती है कि टाइगर का एक पुराना दुश्मन कुछ बेहदी खतरनाक मनसूबे के साथ वापस आता है और भारत में आदंग मचाने की कोशिश करता है जिसे टाइगर और उसकी टीम विफल करने की कोशिश करते हैं अब देखना इंट्रेस्टिंग होगा क्या एक टाइगर सीरीज की तीसरा भाग बॉक्स ओफिस में उतनी ही कमाल कर पाएगी जितनी पिछली दो फिल्मों ने किया है दोस्तो आपको क्या मानना है क्या ये फिल्म हिट होगी या फ्लॉप आपके विचार और सुजाओ नीचे दिएगे के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा दोस्तो इसके अलावा भी You are Bollywood के पास आपके लिए बहुत कुछ है उपर दिए गए बॉक्स को दबा कर हमारे लिटेस्ट वीडियोस देखें नीचे दिए गए बॉक्स को दबाने से आप वो वीडियोस देख पाएंगे जो यूटूब समस्ता है कि आपको देखना चाहिए बगल में दिये गए गोल बटन को दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें